भारती जंता पार्टी के पूर्वी युवा-मोर्चा की बैठक युवा-मोर्चा प्रकंड अध्यक्ष साधिन लोहार की अध्यक्षता में संपन्न हुई। इस बैठक में मुख्य रूप से उपस्तित पूर्व मंत्री डॉक्तर लोईस महारंडी उपस्तित हुई बैठक को संभोधित करते हुए उन्होंने कहा इस मई से 30 जून तक चल रहे माजन संपर्क वियान के निमित ये बैठक आयोजित हुई देश के प्रधान मंत्री नदेंदर मोधी के 30 मई को 9 वर्ष पूर्ण हुए नवर्षों के दोरान देश में किये गए विकासकारियों को जनता के बीच ले जाने का काम महाधन संपर्क के दोरान किया जा रहा है इस बैठक में पूर्वी मंडल के मंडल अध्यक्ष सैदेव मरांडी, पूरन सेंग, तपन मिर्धा, निमाई, सादू के अलावे दर्जन और युवा कारिकरता मौजुद रहे माने परदान मंत्री जी ने देश वास्नी के लिए क्या क्या काम किया है, आम जनता के लिए क्या क्या काम किया है इस अभियान के माधियम से महा जन संपर्ख के माधियम से जनता के बीच ले जाने का हम लोगों ने संकल्प लिया है और उसी के निमीत आज हम लोग यहाँ पर बैठक किये हैं अगर हम आपको बता दें कि मानिय परदान मंतरी जी ने आम पब्लिक के लिए देशवासियों के लिए क्या काम किया हैं तो हम छिर्फ ऊदारन स्वरूप आपको बताना चाहते हैं मानिय परदान मंत्री जी ने जो हम लोग इतिहास के पन्नों में परते थे धारा 370 उन्होंने हटाया और जो हम लोग लंबे समय से राम मंदिर का एक देश वासी ने सपना देखा था राम मंदिर का निर्मान का काम उन्होंने शुरू कराया मानिय परदान मंत्री जी ने अपातकाल जो अभी हम का सकते हैं कि पिछले दो-तिन साल में जो देश में इस्तिती महामारी जो आई ती COVID का उस COVID से लोगों को बचाने का काम किया यह तो एक